और चलिए ब्रेक के बाद इबाद फिर से आप से भी का स्वागत है यूपी के बांदा जिले में यमुना नदी में एक बड़ा हाथसा हो गया तरसल यमुना नदी में यात्रियों से भरे नाफ बलट गई जिसमें के दो लोगों की मरनी की भी जानकारी मिल रही है आपको यह भी बताएं कि नाफ पर करीब 30-40 लोग सवार थे जिसके बाद जानकारी मिलते ही प्रोशासन मौके पर पहुँचा फिलाल बचाफ कारें लगातार जारी है और यह तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हाथसे के बात की तस्वीरे हैं तमाम जो ग्रामीन हैं वो यहाँ पर पहुचे हुए हैं और जिनके परिज़न इस नाफ में कही न कहीं सवार थे जो कही न कहीं जो लोग है वो लापता भी बताए जा रही है और उनके परीचन और प्रुशासन, पुलिस सभी आपर मौके पर मौजूत नजर आ रही है और रात बचाव कारे भी किया जा रहा है फिलाल बचाव कारे भी चल रहा है, रेस्क्यू भी चल रहा है लापता लोगों के तलाश जारी है तो नाव में करीब 30-40 लोग सवार थे हालाकि दो लोगों के मरने की भी खबर है और पुलिस और जो प्रुशासन है वो मौके पर जानकारी पाकर मौके पर पहुँचा है बांदा जिले में ये बड़ा नाव हादसा हुआ है तरसल इसमें ये भी जानकारी मिल रही है कि 30-40 लोग सवार थे और जिस वक्त ये हादसा हुआ उस दौरान दो लोगों के मरने की भी जानकारी मिल रही है करीब 20 के आसपास लोग है जो अभी भी लापता बताए जा रही है यूपी के बांदा जिले में ये बड़ा नाव हादसा हुआ है एक नाव जो के हादसे का शिकार हुई इसमें 30-40 लोग सवार थे दो लोगों के मरने की जानकारी मिल रही है और 20 के करीब लोग लापता भी बताए जा रहे है मौके पार पुलिस, फोर्स और प्रशासन पहुचा हुआ है जो की बचाव कार्रे करने में जुटा हुआ है और तमाम जो परिजन है वो भी पहुचे हुए है जिन घर के लोग जो थे वो नाव में सवार थे और वो भी अभी लापता बताए जा रही है और उनके तमाम परिजन, ग्रामिन यहां पर मौके परिकठा हो चुके है पुलिस और प्रशासन भी मौके पर मौजूद नजर आ रहा है तस्वीरे भी आपको लगातार दिखा रही है गंगा नदी में, यमुना नदी में दरसल यह जो नाव है वो पलट गई जिस कारण यह बड़ा हाथसा हुआ है और यमुना नदी के किनारे पर लोग पहुचे हुए है और वहीं आजादी के अमरित महुतसव के तहत संगम नगरी प्रियाग राच में के डिप्टी सीम केश्व प्रसाद मौर्य के अगवाई में बाइक तिरंगा यात्रा निकाली गई दरसल प्रधान मंत्री नरींद लोदी के हर घर तिरंगा अभियान के तहत बाइक तिरंगा यात्रा हाइक कोट के अंबेटकर चौराहे से निकाली गई यात्रा को रवाना करने से पहले डिप्टी सीयम ने बाबा सहप भीम राव अंबेटकर की प्रतिमा पर माल्यारपन कर उन्हें नमन किया जिसके बाब डिप्टी सीयम बीजेपी महानगर अध्यक्ष गणेश केसरवानी के साथ बाइक पर बैटकर और हाथ में तिरंगा लेकर तुरंगा यात्रा पर निकले तिरंगा यात्रा अबेटकर चौराहे से सुभा चौराहे होते हुए शहीद चंद्रशेकर आजाद पार् आज प्रियाग राज में आजादी के आमरीत महोस्तो वर्स के आउसर पर तिरंगा यात्रा का आयोजन किया गया है इस प्रकार के आयोजन पूरे प्रदेश और देश में हो रहे हैं प्रियाग राज की सायोजन में ये भारी संख्या में हमारे युवा हमारे अधिवक्ता हमारे व्योसाई हमारे पार्टी से जुड़े हुए समाज से जुड़े हुए सभी लोग इस तिरंगा यात्रा का हिस्ता बन रहे हैं यह तिरंगा यात्रा भारत की एकता को और मजब करेंगे उस समय भारत विश्व गुरू बनेगा विश्व का नेत्र तो करेगा आज ऐसी परिस्तियां देश के अंदर दिखाई दे रही है और इस समय हर घर त्रंगा अभियान की दिश्टी से यह जो जंजागरण अभियान चल रहा है इसके कारण से मैं देख रहा हूं कि य यह एक जनांदोलन का रूप ले रहा है और सब लोग इसका हिस्सा बन रहा है लखनौ में डिप्टी सीम ब्रजी शिपाठक ने कल्यान सिंग कैंसर संस्थान का ओचक नेरिक्षन किया और इसे निरिक्षन के दौरान कैंसर संस्थान में हरकंप भी देखने को मिला जिसके बात अस्पताल में जल्द ही 200 बैट पर कैंसर मरीजों को भरती करने की निर्देश भी दिये गए इस उचक नेरिक्षन के दौरान डिप्टी सीम ने वाड से लेकर OPD तक का जायजा लिया और इसे दौरान डिप्टी सीम ने मरीजों से बात चीत भी की साथे साथ डॉक्ट बांदा सिले में एक बैंक से खाता धारकों के खाते से पैसे गायब होने का मामला सामने आया है दरसल पीडितों ने उप जिलाधिकारी को शिकायती पत्र सौपकर न्याय की गुहार लगाई है सैकडों के संख्या में जिलाधिकारी कार्याले पहुचे ग्रामनों का इसीध नहीं नहीं है इन सभी का ये भी आरोप है कि बैंक मैनेजर विशाल गुपता पूछताच पर कोई सही जानकारी नहीं दे रही है जिसे कि ग्रामिनों को पैसे डूबने का डर सताने लगा है बदाईयों जले के वजीर गंच थानक शेतर में पूलिस को पीटने वाले बारा लोगों को गिरफतार कर लिया गया दरसल आपको ये बताती चली कि अपरहन की बात हत्या के जानकारी मिलने पर शव बरामत करने गई तीम पर हमला हुआ था जिसके बाद वजीर गंच थाना पुलिस को दोड़ा दोड़ा कर पीटने वाली भीड के बारा नामजत हुए हमलावरों को पुलिस ने अब गिरफतार कर लिया है जिनके खिलाफ जान लेवा हमला समेत और सरकारी काम में बादा डालने के अलावा और कई गंफिर धालाओं में मुकदमा दर्च किया गया है कुशिनगर जिले के पडरोना कोतवाली के जड़ीश पूरम कॉलोनी में महिला की गला रेतकर हत्या का मामला सामने आया है दरसल शव को फर्श पर छोड़कर बादमाश मौके से फरार हो गए पुलिस ने शव को कबसे में ले लिया है और मामली के जाच अभी की जा रही है दरसल बताया ये भी जा रहा है कि महिला के दो बेटे हैं उनके पती सेना से रेटाइड जवान है लेकिन जो समय ये पूरी वार्दात घटी घर में उस वक्त कोई नहीं था पूर्णी निवास संगीदा देवी वाइफाप रमेश सिंग उम्र लगवद 25 वर्ष पिगले पे किसी धारदार वस्तों से प्रहार कर अथ्या की घटना कारिक करने के संबन में सूचना प्राप्त हुई तक्काल फोरेंसिक टीम को मौके पे बेज कर शानमेंदी कारवाई प्लारम की गई प्रकर में अभ्यूद बंजगित कर लिया गया है तथा प्रिजमस पूश्ताच के आधार पर एक व्यक्ति को पुलिस द्वारा जरे हिजासत में लेकर पूश्ताच की कारवाई की जा रह और वहीं योपी के लखनव जिले में त्योहार को लेकर पैदल मार्च निकाला गया तो रसल रक्षा बंधन और स्वतंतरता दिवस के पहले नौर्थ जोन के पुलिस ने कमर कसली है जिसके चलते भीडबार वाले सभी इलाकों में पुलिस ने मार्केट में भी पुलिस ने पैदल मार्च निकाला आपको बताते चली कि रक्षा बंधन से पहले महिलाओं में सुरक्षा भावना बनाने के लिए नौर्थ जोन पुलिस ने गश्ट की यूपी के चासी जिल से अगली खबर आपको बताएं जो आपर रक्षा बंधन का त्योहार जोर शोर से मनाया जा रहा है दरसल रक्षा बंधन का त्योहार भाई भेन का अनूठा प्रेम का पर्फ माना जाता है जिसको लेकर जहासी के बाजारों में भी काफी रौनक देखने को मिल रही है बाजारों में रक्षा बंधम की खरीदारी के लिए लोगों की भीड देखी जा रही है और साथे साथ बाजार रंग पिरंगी राख्यों से सजे हुए हैं इसी कड़ी में बड़ा गाम कस्बे के बाजार में दुकान दारू के चहरू पर कोरुणा काल के बाद फिर से खुशी देखने को मिल रही है कुशी नगर से अगली खबर आपको बताएं जहापर पुलिस ने चोरी के बाहन को कबार की दुकान से बरामत किया दुरसल कबार की दुकान से चार बाहनों को बरामत किया गया रहाला कि कबाडी दो बाहनों को पहले ही काट चुके थे और दो गाड़ियों को काटने की फिराक में थे लेकिन इससे पहले ही पुलिस ने उन्हें पकड लिया और पुलिस ने मुकबिर की जानकारी मिलने पर सलेमगड नोनिया पट्टी के पास कबाड की दुकान पर अवैद रूप से काटी जा रही गाड़ियों समेथ कबाड़ी नरींद्र चौरसिया को भी गिरफतार कर लिया है और पुलिस अधिक्षक धवल जैसवाल ने पूरी कारवाई की प्रेस कांफरेंस साहकर जानकारी दी नरींद्र चौरसिया है इसके लावा इसके तीन साफियों को वांचित दिया गया है जो अगी पुलिस की बहुत से वाहर उनके लिए पुलिसी में निक्रंतर सक्री दविश्टे रही इनके मौके से एक कटी हुई पुलेरो एक कटी हुई पिकप एक मारती वैगनार और टा कारिक्रम का आयूचन किया गया जिसके तहत अपीलिभीत जिलादिकारी ने परिवहन विभाग के साथ मिलकर एक रिक्षा रैली को हरी जड़ी दिखाई दरसल आपको बताए कि यह रिक्षा रैली पूरे शहर भर में राउंड लगाईगी और आज़ादी के महतसफ को विद्यार्थियों ने भी हर घर तिरंगा मुहिम के तहत तिरंगा यात्रा निकाली रैली का शुभारंब विद्याले के प्रबंधक उप प्रधारा चारे ने हरी जड़ी दिखाकर इस रैली में एक अक्षा 6 से लेकर बारत के विद्यार्थियों ने भाग लिया तो भारत माता की जै वीर शहीद अमर रहे के नारे भी लगाए गए पाजादी के अमरित महुत सब के उपलक्ष में हैं पूरे सब्दा इसका आयोजन करा जा रहा है अलागला विभागों द्वारा अलागला तरीके से इस पर्व को मनाया जा रहा है पूरे जन्पद में कई तरह के आयोजन रखे गए हैं जिसमें कुछ मेराथन दौर भी शामिल है कुछ सांसकति कारिकरम शामिल है कुछ रैलियां शामिल है आज परिवहन विभाग के द्वारा भी ही रिक्षा के माध्यम से है और जली फिलाल इन्ही खबरों के साथ पूरवांचा लाइफ में बस इतना ह आप देखते रहे हैं नेटवर्क टैन जैहिंद